फाइनली दोस्तों लैंडमार्क्स कार लिमिटेड का IPO भी आज से ओपन हो चुका है। इसकी जो क्लोजिंग डेट है वो 15 दिसंबर 2022 है। तो दोस्तों इस IPO में क्या कुछ खास होने वाला है, इस कंपनी की इंपॉर्टेंट डिटेल्स क्या है, यानी कंपनी क्या काम करती है, किस सेक्टर की ये कंपनी है, कंपनी का इंफ्रास्ट्रक्चर किस प्रकार का है, कंपनी के फाइनेंशियल्स किस प्रकार के हैं, कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है या कंपनी लॉस मेकिंग है, इस IPO में अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको कितना लिस्टिंग गेन हो सकता है, इस IPO की ग्रे मार्केट में डिमांड कैसी है, साथ में इस IPO का वैल्यूएशन देखेंगे कि कंपनी एक शेयर का जितना रुपया मांग रही है वो क्या इस कंपनी के वैल्यूएशन के हिसाब से सही है या नहीं है। और अंत में हम बात करेंगे कि इस IPO में आपको अप्लाई करना है या नहीं करना, और अगर आप इस कंपनी में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो लॉन्ग टर्म व्यू भी हम इस कंपनी का देखने वाले हैं कि कंपनी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए परफेक्ट है या नहीं है। तो दोस्तों Complete detail में इस IPO का रिव्यू करेंगे, वीडियो को एंड तक देखते रहिए। सबसे पहले दोस्तों कंपनी की बेसिक डिटेल्स की बात करें तो कंपनी की शुरुआत हुई थी 1998 में और ये company premium automotive retail business में लगी हुई है। इस कंपनी के पास वेल नोन कंपनीज की डीलरशिप है जिसमें मर्सिडीज बेंज है, होंडा है, जीप है, फोक्सवैगन है और रेनो है। तो ये कुछ वेल नोन कंपनीज है जिनकी डीलरशिप इस कंपनी के पास है। और दोस्तों ये कंपनी अशोक लीलैंड के कॉमर्शियल व्हीकल रिटेल बिजनेस के लिए कार्टर भी है। इसके बाद दोस्तों इस कंपनी की सर्विसेज की बात करें तो ये कंपनी काफ़ी सारी सर्विसेज प्रोवाइड करती है जिसमें ये कंपनी न्यू व्हीकल्स को सेल करती है। सेल करने के बाद ये आफ्टर सेल और रिपेयर सर्विस प्रोवाइड करती है जिसमें ये स्पेयर और पार्ट्स को सेल करती है, लुब्रिकेंट्स को सेल करती है और एक्सेसरीज को सेल करती है। इसके अलावा company pre owned passenger vehicles को भी सेल करती है और साथ में ये थर्ड पार्टी फाइनेंस और इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स को सेल करने की सुविधा भी देती है। तो इस प्रकार दोस्तों ये कंपनी काफ़ी सारी सर्विसेज ऑफर करती है जिसमें ये न्यू व्हीकल्स को सेल करती है, सेल के बाद में सर्विस और रिपेयरिंग की सर्विस प्रोवाइड करती है, फाइनेंस और इंश्योरेंस प्रोडक्ट को सेल करने की सुविधा भी देती है। इसके बाद दोस्तों इस कंपनी के नेटवर्क की बात करें तो इस कंपनी के 112 आउटलेट्स है जो कि इंडिया के 8 स्टेट्स में है और जिसमें 61 सेल्स शोरूम एंड आउटलेट्स है और 51 after sale service and spare outlets है। तो इस प्रकार दोस्तों कंपनी का जो नेटवर्क है वो भी काफ़ी वाइड लग रहा है, इंडिया की 8 स्टेट्स में फैला हुआ है और इस कंपनी के पास अलग-अलग स्टेट्स में काफ़ी सारे आउटलेट्स है, काफ़ी सारे सेल्स शोरूम है। इसके बाद दोस्तों इस कंपनी के व्हीकल डीलरशिप नेटवर्क की बात करें तो इस कंपनी का डीलरशिप नेटवर्क इंडिया की एट स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज की थर्टी वन सिटीज़ में है, जिसमें महाराष्ट्र है, उत्तर प्रदेश है, गुजरात है, हरियाणा है, मध्य प्रदेश है, पंजाब है, वेस्ट बंगाल है एंड दिल्ली है। तो इस प्रकार दोस्तों ये काफ़ी सारे स्टेट्स है और एक यूनियन टेरिटरी है जिसमें इसका स्ट्रॉन्ग डीलरशिप नेटवर्क भी है। कंपनी ऑथोराइज सर्विस सेंटर भी चलाती है मर्सिडीज बेंज के लिए, होंडा के लिए, फोक्सवैगन के लिए, जीप के लिए, रेनो और अशोक लीलैंड के लिए। इस प्रकार दोस्तों ये होगी कंपनी की बेसिक डिटेल्स कि कंपनी क्या काम करती है, कंपनी किस सेक्टर की कंपनी है। तो दोस्तों कंपनी ऑटोमोटिव रिटेल सेक्टर की कंपनी है, जिसमें इस कंपनी के पास काफ़ी सारे वेल नोन कंपनीज की डीलरशिप है, जिसके माध्यम से ये वेल नोन ब्रांड को सेल करती है और इसके अलावा आफ्टर सेल सर्विस भी प्रोवाइड करती है। इंडिया के अलग अलग स्टेट्स की अलग अलग सिटीज़ में इस कंपनी के सेल शोरूम मिल जाएंगे, सर्विस सेंटर मिल जाएंगे। तो दोस्तों कंपनी का इंफ्रास्ट्रक्चर भी काफ़ी अच्छा है और कंपनी का सेक्टर भी काफ़ी अच्छा है। इसके बाद दोस्तों हम अगले सेगमेंट पर चलते हैं, जिसमें हम बात करेंगे कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में कि इस कंपनी के फाइनेंशियल्स किस प्रकार के हैं, कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है या लॉस मेकिंग है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कंपनी की जो टोटल एसेट्स इकतीस मार्च 2019 को एक हज़ार आठ पॉइंट जीरो तीन करोड़ रुपए थी, इकतीस मार्च 2022 को एक हज़ार पचासी पॉइंट तीन आठ करोड़ रुपए हो गई। तो कंपनी की टोटल एसेट्स में दोस्तों यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिली है और लेटेस्ट जो क्वार्टरली रिजल्ट आए हैं उसमें जो कंपनी की टोटल एसेट्स है वो बारह सौ नौ पॉइंट तीन सात करोड़ रुपए है। इसके बाद रेवेन्यू की बात करें तो इकतीस मार्च उन्नीस को अट्ठाईस सौ चौंतीस पॉइंट छह दो करोड़ रुपए का रेवेन्यू था। इकतीस मार्च 2022 को बढ़कर उनतीस सौ नवासी पॉइंट एक दो करोड़ रुपए का हो गया। तो दोस्तों टोटल रेवेन्यू में भी ग्रोथ देखने को मिली है और लेटेस्ट जो क्वार्टरली रिजल्ट आए हैं उसमें कंपनी का जो रेवेन्यू जनरेट हुआ है वो आठ सौ एक पॉइंट नौ करोड़ रुपए है। तो ओवरऑल दोस्तों कंपनी की रेवेन्यू भी अच्छी है, कंपनी की टोटल एसेट्स भी अच्छी है। इसके बाद दोस्तों प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो इकतीस मार्च 2019 को कंपनी ने लॉस किया ऑलमोस्ट 24 करोड़ से ऊपर का। इकतीस मार्च 2020 को भी कंपनी ने ऑलमोस्ट 29 करोड़ के आसपास लॉस किया और अगले फाइनेंशियल ईयर से कंपनी को प्रॉफिट आना शुरू हुआ और 31 मार्च 2022 को इस कंपनी ने छियासठ पॉइंट एक आठ करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट किया और जो लेटेस्ट क्वार्टरली रिजल्ट आए हैं उसमें जो कंपनी का नेट प्रॉफिट है वो 18.14 करोड़ रुपए है। तो दोस्तों ओवरऑल कंपनी का प्रॉफिट भी अच्छा है। इसके बाद दोस्तों नेटवर्थ की बात करें तो कंपनी की नेटवर्थ लगातार बढ़ रही है और दोस्तों कंपनी की टोटल बोरिंग्स की बात करें, जिस प्रकार की ये कंपनी है उसके हिसाब से देखें तो कंपनी की टोटल बोरिंग्स भी डिसेंट है। ओवरऑल दोस्तों कंपनी की फाइनेंशियल रिपोर्ट एवरेज है, क्योंकि दोस्तों कंपनी ने अभी ग्रो करना स्टार्ट किया है। अगले आने वाले दो तीन सालों में पता चलेगा कि कंपनी किस प्रकार का प्रॉफिट होल्ड करती है। इसके बाद दोस्तों कंपनी ने IPO लाने के ऑब्जेक्ट्स भी बताए हैं। तो इसमें पहला ऑब्जेक्ट बताया है कि कंपनी की जो भी बोरिंग्स है उनका ये रिपेमेंट करेगी और जनरल कॉर्पोरेट पर्पज के लिए इस IPO को लाया जा रहा है। इसके बाद दोस्तों अगले सेगमेंट पर चलते हैं जिसमें हम IPO details की बात करेंगे। दोस्तों IPO ओपन हो रहा है आज से और इसकी जो क्लोजिंग डेट है वो 15 दिसंबर है। इस IPO का प्राइस बैंड है चार सौ इक्यासी रुपये से पाँच सौ छह रुपये पर शेयर। इस IPO का Lot Size है 29 शेयर्स का। इस IPO का जो इश्यू साइज है वो पाँच सौ बावन करोड़ रुपए है। इसमें से प्रेस इश्यू केवल डेढ़ सौ करोड़ रुपए है और ऑफर फॉर सेल है चार सौ दो करोड़ रुपए। और दोस्तों यही सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है इस IPO के लिए कि ऑफर फॉर सेल लेकर आ रही है। यहाँ पर जो मैक्सिमम इश्यू साइज है वो ऑफर फॉर सेल है, इसलिए इस IPO की आपको ग्रे मार्केट में डिमांड उतनी अच्छी देखने को नहीं मिलेगी। आप पीछे के जो भी आईपीओज है उनकी हिस्ट्री उठाकर देख लेना, जो भी कंपनियां ऑफर फॉर सेल लेकर आती है उनकी ग्रे मार्केट में डिमांड उतनी अच्छी नहीं होती है। इसके बाद दोस्तों इस कंपनी के एम्प्लॉयज के लिए अड़तालीस रुपए का डिस्काउंट भी ये कंपनी अलाउ कर रही है। और दोस्तों इस IPO की जो लिस्टिंग है वो बीएसई और एनएसई पर होने वाली है। इस IPO में क्यूआईबीज के लिए 50% का कोटा है, एचएनआईज के लिए यहाँ पर 15% का कोटा है और रिटेलर्स के लिए यहाँ पर 35% का कोटा है। इस IPO का अलॉटमेंट 20 दिसंबर को होगा, रिफंड 21 को होगा। डीमेट अकाउंट में शेयर्स को 22 दिसंबर को क्रेडिट किया जाएगा और इस IPO की लिस्टिंग डेट है 23 दिसंबर 2022। यहाँ पर दोस्तों रिटेल कैटेगरी के लिए मैक्सिमम 13 लोट है जिसमें 377 शेयर मिलेंगे। एसएचएनआईज के लिए यहाँ पर 14 लोट है जिसमें 406 शेयर मिलेंगे और बीएचएनआईज के लिए यहाँ पर 69 लोट्स है जिसमें 2001 शेयर मिलेंगे। इसके बाद दोस्तों प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करें तो प्री इश्यू शेयर होल्डिंग है 60.24% और पोस्ट इश्यू शेयर होल्डिंग रहेगी 44.61%। तो दोस्तों यहाँ पर प्रमोटर्स होल्डिंग अभी भी कंपनी में अच्छी बनी रहेगी, लेकिन दोस्तों इसका जो सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है वो ऑफर फॉर सेल है। इसके बाद दोस्तों अगले सेगमेंट पर चलते हैं जिसमें हम ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करेंगे कि इस IPO का ग्रे मार्केट प्रीमियम कितना चल रहा है। अगर आप इस IPO में अप्लाई करते हैं तो आपको कितना लिस्टिंग गेन हो सकता है, ग्रे मार्केट प्रीमियम देखने के बाद ही हम डिसाइड कर सकते हैं। तो दोस्तों 13 दिसंबर को जो लेटेस्ट अपडेट हुआ है इस IPO का ग्रे मार्केट प्रीमियम इलेवन रुपीज है। तो दोस्तों यहाँ पर ग्रे मार्केट प्रीमियम उतना खास नहीं है। यहाँ पर जो एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस है वो पाँच सौ सत्रह रुपये है और इस IPO में आपको 2.17% का लिस्टिंग गेन शो हो रहा है। तो दोस्तों लिस्टिंग गेन के पॉइंट ऑफ व्यू से IPO उतना अच्छा नहीं है। और दोस्तों मैंने पहले ही बोला है कि जो कंपनी ऊपर पर सेल लेकर आती है उस IPO की ग्रे मार्केट में डिमांड उतनी अच्छी नहीं होती। आप पीछे के आईपीओ को उठाकर देख लेना, उनकी डिमांड पहले जरूर अच्छी होती है, लेकिन जैसे जैसे IPO की ओपनिंग डेट नज़दीक आती है उसकी ग्रे मार्केट में डिमांड कम होने लग जाती है। तो दोस्तों इस IPO में भी आपको उतना अच्छा लिस्टिंग गेन देखने को नहीं मिलेगा, फिलहाल जो इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो बहुत ही लो है। इसके बाद दोस्तों अगले सेगमेंट पर चलते हैं जिसमें हम IPO का वैल्यूएशन देखेंगे और डिसाइड करेंगे कि इस कंपनी ने जो प्राइस बैंड अनाउंस किया है वो सही है या नहीं है। तो वैल्यूएशन देखने के बाद ही हम बता पाएंगे कि ये कंपनी सस्ती है या महंगी है। तो दोस्तों उससे पहले हम कंपनी के फाइनेंशियल्स के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट नोट्स को यहाँ पर देख लेते हैं कि कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन कितना है। दोस्तों प्रॉफिट मार्जिन से हमें क्लियर पता चल जाएगा कि कंपनी कितना ग्रो कर रही है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं कि फाइनेंशियल ईयर 2020 में कंपनी ने 28.94 करोड़ रुपए का लॉस किया था। तो यहाँ पर जो नेट प्रॉफिट मार्जिन था वो भी नेगेटिव था 1.30%। अगले ईयर में कंपनी प्रॉफिट मेकिंग हुई और यहाँ पर कंपनी ने 11.15 करोड़ रुपए का प्रॉफिट जनरेट किया। तो यहाँ पर जो इसका नेट प्रॉफिट मार्जिन था वो 0.57% था। अगले फाइनेंशियल ईयर में कंपनी ने छियासठ पॉइंट वन एट करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट जनरेट किया। तो यहाँ पर जो कंपनी के नेट प्रॉफिट मार्जिन में जंप आया है 2.22% का net profit margin financial year 2022 में रहा है। तो दोस्तों प्रॉफिट मार्जिन आप यहाँ पर क्लियर देख रहे हैं कि फाइनेंशियल ईयर 21 से 22 में बढ़ा है और यहाँ पर अच्छा खासा जंप आपको देखने को मिला है। रिटर्न ऑन नेटवर्थ की बात करें तो कंपनी का return on net worth financial year 21 में 6.23% था, जो कि फाइनेंशियल ईयर 22 में 26.52% हो गया। तो यहाँ पर भी दोस्तों आप क्लियर देख सकते हैं कि कितना अच्छा जंप देखने को मिला है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो फाइनेंशियल ईयर 21 में 6.11% का रिटर्न ऑन इक्विटी था, जो कि फाइनेंशियल ईयर 22 में 26.66% का हो गया है। तो यहाँ पर भी दोस्तों आपको अच्छा खासा जंप देखने को मिल रहा है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो फाइनेंशियल ईयर 21 में 8.59% था और फाइनेंशियल ईयर 22 में बढ़कर 18.86% हो गया। डेट इक्विटी रेशियो की बात करें तो डेट इक्विटी रेशियो भी दोस्तों कम हुआ है। फाइनेंशियल ईयर 21 में 2.54 था, जो बहुत ही ज़्यादा था। फाइनेंशियल ईयर 22 में 1.49 रह गया। तो दोस्तों डेट इक्विटी रेशियो में भी कमी देखने को मिली है। तो ओवरऑल दोस्तों फाइनेंशियल ग्रोथ कंपनी की अच्छी है, लेकिन दोस्तों आगे आने वाले 2 से 3 साल में कंपनी कैसा परफॉर्म करती है वो देखने वाली बात रहेगी। लेकिन फिलहाल की कंडीशन में कंपनी की ग्रोथ अच्छी है। इसके बाद दोस्तों कंपनी के ईपीएस की बात करें तो कंपनी का ईपीएस है 17.88 पर इक्विटी शेयर, जो कि एवरेज है, डिसेंट है। इस कंपनी के पीई की बात करें तो इस कंपनी का पीई है अप्रोक्सीमेटली 29 के आसपास। और दोस्तों इस सेक्टर की कोई भी कंपनी शेयर मार्केट में लिस्टेड नहीं है, तो ये एक मोनोपोली स्टॉक है। और दोस्तों कोई भी कंपनी शेयर मार्केट में पीयर ग्रुप की लिस्टेड नहीं है, तो हम यहाँ पर पीयर कंपैरिजन भी नहीं कर सकते कि इस कंपनी ने जो प्राइस बैंड अनाउंस किया है वो सही है या नहीं है। फिर भी दोस्तों 29 का पीई है, जो इस सेक्टर के हिसाब से अच्छा माना जा सकता है। और दोस्तों इस कंपनी का जो ईपीएस है वो भी एवरेज है, डिसेंट है। तो दोस्तों ओवरऑल हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों कंपनी का वैल्यूएशन अच्छा लग रहा है, आप लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी को कंसिडर कर सकते हैं। बाकी दोस्तों किसी भी कंपनी में आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करने के लिए अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर लेनी चाहिए। इसके बाद दोस्तों हम फाइनल वर्डिक्ट पर आते हैं कि इस IPO में आपको अप्लाई करना है या नहीं करना। तो दोस्तों अगर आप लिस्टिंग गेन के लिए इस IPO में अप्लाई कर रहे हैं तो लिस्टिंग गेन इस IPO में आपको उतना अच्छा देखने को नहीं मिलने वाला। इस IPO की ग्रे मार्केट में डिमांड बहुत ही लो है, तो दोस्तों लिस्टिंग गेन के पॉइंट ऑफ व्यू से यह IPO उतना अच्छा नहीं है। फिर भी दोस्तों आप क्लोजिंग डे तक वेट कर सकते हैं। अगर इस IPO की डिमांड ग्रे मार्केट में बढ़ती है और इसका प्रीमियम 20% के आसपास होता है तो आप लिस्टिंग गेन के लिए भी इस IPO में अप्लाई कर सकते हैं। फिलहाल की कंडीशन में ये IPO लिस्टिंग गेन के लिए उतना अच्छा नहीं है। लॉन्ग टर्म के लिए दोस्तों इस कंपनी को आप कंसिडर कर सकते हैं क्योंकि मोनोपोली स्टॉक है और कंपनी पिछले दो साल से ग्रो भी कर रही है। इस प्रकार दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों और फैमिली मेंबर्स के साथ शेयर करें ताकि वो भी फाइनेंशियली अवेयर हो पाए, IPO में इन्वेस्टमेंट कर पाए और लिस्टिंग गेन का एडवांटेज ले पाए। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो डीमैट अकाउंट ओपन करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप डायरेक्टली अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है, कोई भी सजेशन है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं और इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, कीप लर्निंग।